Hi everyone, welcome to my यूट्यूब चैनल khaka artist. Friends, आज हम जाल बनाना सीखेंगे। वैसे तो जाल काफ़ी टाइप के होते हैं, उन्हें हम एक एक करके सीखेंगे। आज हम जो जाल बनाएंगे उसकी टेक्निक डिटेल में सीखेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए सीखते हैं। तो मैंने एक पेपर ले लिया है और इसे सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद पेंसिल से इसे निशान लगा लेंगे, क्योंकि ये हमारे पूरी वीडियो में काम आने वाला है, तो इसे अच्छे तरीके से डार्क करेंगे। तो नेक्स्ट इसमें हम विड्थ का मार्क लगाएंगे, इसकी चौड़ाई जो हमें रखनी है। हम बनाने जा रहे हैं एक चेक्स। तो चेक्स मैंने आपको पहले भी वीडियो में सिखाए हैं, उससे भी आप अगर इसमें समझ में ना आए तो उसे ज़रूर देखना। तो ये हम विड्थ का माप ले लेते हैं। अब इसके लेंथ का भी निशान लगा लेंगे। तो ये मार्क कर लेंगे इसको, ये दूसरा भी मार्क कर लेंगे। अब इन मार्क जो हमने मार्क करे हैं ये, अब इन्हें हम पेपर फोल्ड करके और इसको तोड़ लेंगे बिल्कुल लाइन पे लाइन बिठा के नीचे वाली। और इस मार्क जहाँ पे हमने मार्क किया है वहीं से फोल्ड करना है इसको। तो इसे तोड़ लेंगे और पेंसिल से डार्क कर लेंगे। दूसरे वाले को भी इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे तोड़ लेंगे। उसके बाद पेंसिल से डार्क करेंगे। तो ये हमारा लेंथ वाले निशान लग गए हैं। अब हम इसके चौड़ाई वाला निशान लगा लेते हैं। तो हमें चौड़ाई इतनी रखनी है, ये यहाँ से यहाँ तक, तो इसे भी फोल्ड कर लेंगे। तो इसे हमने तोड़ लिया है, पेंसिल से इसे भी डार्क करेंगे और इस लेंथ को बीच में से फोल्ड करके इसके दो, दो चेक्स, दो बॉक्स बना लेंगे। तो लाइनों को लाइनों पे बिठाना है बिल्कुल। मैं आपको हर बार यही बताता हूँ हर वीडियो में, अब भी बता देता हूँ एक बार। उससे पेंसिल से डार्क कर लेंगे। उसके बाद एक बार हम इसे स्केल से अच्छी तरीके से डार्क करेंगे। तो चलो स्केल से खींच लेते हैं।
तो अब आपको दिखाई दे रहे होंगे ये दोनों बॉक्स, इन्हीं बॉक्स में काम करना है। और सबसे पहले हम इस लाइन के नीचे एक फूल बनाएंगे, उसके बाद इस लाइन के नीचे एक फूल बनाएंगे। कि जैसे इस लाइन के नीचे बनाएंगे वैसे ही इस लाइन के नीचे भी बनाएंगे और एक बीच में बनाएंगे। वैसे तो हमारा दो फूल जो बनेंगे हमारे, इन्हीं में हमें काम करना है। तो चलो फूल को ड्रॉ कर लेते हैं। अब मैं ये फूल ले रहा हूँ, आप किसी भी तरीके का फूल बना सकते हैं। तो ये हमारा फ्लावर तैयार है। ऊपर भी बना लेते हैं एक। अब हमारा जो काम होगा वो सिर्फ इस बॉक्स के कोने में होगा। तो एक मार्क लगा लेंगे यहाँ पे, हल्का सा, बहुत हल्का सा, ये हल्का हल्के से मार्क करेंगे। ये, ये इसके बिस, इसी लाइन पे हमें पूरा डिज़ाइन बनाना है। तो चलो फटाफट ड्रॉ कर लेते हैं एक अच्छा सा सुंदर सा डिज़ाइन। मैं ये बना रहा हूँ, वैसे आप जो भी आपका दिल चाहे उस तरीके का डिज़ाइन बना सकते हैं आप। ये बस मैं एक टेक्निक सिखा रहा हूँ आपको। इसी तरीके से फूल और पत्तियाँ होती हैं, बस उन फूल और पत्तियों को आ, क्या बोलते हैं उसको, अच्छी तरीके से सजाने का मतलब ही आर्ट होता है। जैसे कोई सामान पड़ा हुआ है उसको हम घर में सजाते हैं, उसी तरीके से उन फूल और पत्तियों को बस सजाना होता है। आप प्रैक्टिस करते रहें, फूल बनाएं, पत्तियां बनाते रहें, बेल बनाते रहें। तो यहाँ पे तीन पत्तियां और डाल लेते हैं, खाली लग रहा है थोड़ा सा। अब ये हमारा कंप्लीट हो गया है। देखो हमने इस कोने में बनाया है, इसी से हम पूरा जाल बनाएंगे। तो एक कपड़ा लेके और इसे घिस लेंगे, यानी इसकी एक कॉपी कर लेंगे।
आप चाहें तो ड्रॉ कर सकते हैं, मैं इसे घिस लेता हूँ क्योंकि अगर मैं इसे ड्रॉ करूँगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी और आप बोर हो जाएंगे। मैं नहीं चाहता कि कोई बोर हो, तो फटाफट घिस लेते हैं इसको। अब कपड़े को हटा लेते हैं। अब देखो बिल्कुल इसकी एक कॉपी हो गई है, ये देखो। अब हम इसे पलट लेंगे तो ये इसका मिरर हो जाएगा जब हम इसको पलटेंगे। अब ऊपर वाला जो बॉक्स है उसके अंदर जो मैंने फूल बनाया था ये वाला, इसको मिटा लेंगे और यहीं बिठाएंगे बिल्कुल। थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं क्योंकि घिसने पे मैंने सही से घिसा नहीं था। एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो फूल है इसको लाइन के नीचे ही रखना है क्योंकि वो नीचे वाला जो मैंने बनाया था उसको भी नीचे ही रखा था। और इस फूल को बीच वाले फूल पे नीचे वाले को बिठा लेंगे और फटाफट ड्रॉ कर लेंगे। मैंने ये पूरा फूल नहीं बनाया, हाफ बनाया है। और ये जो पूरे फूल बनाए थे इनको भी मैं मिटा लूँगा, नहीं तो जब हम इसे घिसेंगे तो ये एक के ऊपर एक डबल हो जाएंगे। तो ये देखो कितना सुंदर बना है। अब हम इसमें जो ये फालतू निशान है इसको मिटा लेंगे। उसके बाद सेंटर से जहाँ से मैंने पहले सबसे पहले फोल्ड किया था उसी सेंटर को बिल्कुल फोल्ड करेंगे।
अच्छे तरीके से साफ़ कर लें इसे नीचे, नहीं तो कोई पेंसिल का टुकड़ा वगैरह होगा या फिर आ, कुछ भी डस्ट होगा तो वो उससे वो ख़राब हो जाएगा। तो अब इसे मैंने फोल्ड कर लिया है और लाइन को लाइन पर बिठा लिया है। अब हम इसे तोड़ लेंगे और उसके बाद एक कपड़ा रख के इसको घिस लेंगे। तो ये देखो हमारा जाल का एक रिपीट तैयार हो गया है। अब हम इसे एक फोल्ड और करेंगे, जहाँ से यहाँ से फोल्ड करेंगे इसको और लाइन को लाइन पर बिठाएंगे और उसके बाद इसको भी घिसेंगे। फिर हम यहाँ से फोल्ड करना है आपको और लाइन को लाइन पर ही बिठाएंगे बिल्कुल, और इसे फटाफट घिस लेंगे। तो ये देखो कितना आसान है बनाना इसको, बस समझने की बात है, प्रैक्टिस की बात है, बस आप प्रैक्टिस करते रहें और सीख जाएंगे। चलो, तो ये जो हमारा घिसने से लाइट आया था इसको डार्क करेंगे थोड़ा सा। अब ये जो हमारा दोनों बॉक्स दिखाई दे रहे होंगे आपके जाल के, ये जो बूटे से दिख रहे हैं, अब ये खाली हैं, इनके अंदर बीच में कुछ बनाते हैं अच्छा सा। वैसे तो आप इसमें कुछ भी बना सकते हैं, कोई फ्लावर वगैरह, फूल पत्तियां डाल लेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, फूल पत्तियों को सजाना ही डिज़ाइन होता है। तो चलिए देखते हैं हम सेंटर में क्या अच्छा लगता है, ड्रॉ कर लेते हैं। तो फटाफट ड्रॉ करते हैं। जैसा मैंने बनाया सेम वैसा नहीं बनाना है आपको, प्रैक्टिस के लिए बना सकते हो, आप कुछ चेंज करके देखते रहें। इसमें अलग तरीके के फूल, अलग तरीके की पत्तियां बनाएं, कुछ अच्छा क्रिएटिव सा करें।
इसमें आपको कोई रोक नहीं रहा है आपको क्या बनाना है, बस आपको ये देखना है सुंदर कैसे लगता है, क्या बना के सुंदर लगेगा। तो ये मैंने हाफ बना लिया, अब इसको मिरर कर लेंगे इधर दूसरी साइड में एक कॉपी करेंगे इसकी। तो कपड़ा रख के इसको घिसेंगे अब। तो ये देखो कितना सुंदर लग रहा है ये। अब इसकी एक और कॉपी कर लेंगे बीच वाले की, तो इसे भी घिस लेंगे हम। कपड़ा रख के घिसने से अच्छा आ जाता है, तो आप कपड़ा रख के ही घिसें। और इस मैंने स्केल से घिस रहा हूँ, आप स्केल की जगह कोई सिक्का ले लें, कॉइन ले लें एक दो रुपए का, और उससे घिसें। तो ये देखो दोस्तों, ये डिज़ाइन हमारा बन के तैयार है। इसी को हम चाहे जितना भी रिपीट कर सकते हैं। अब मैं जो आपको सिखाने जा रहा हूँ वो बहुत ही अहम टेक्निक है रिपीट करने के लिए। वैसे तो आप चाहे तो एक फ़ोटोकॉपी की मशीन है आपके पास, तो फ़ोटोकॉपी करके भी कर सकते हैं। तो चलो हम सब इसको सबसे पहले पलट लेते हैं, उल्टा कर रहे हैं इसको। अभी जिधर से ड्रॉ करा था उसको दूसरी साइड से इस बटर पेपर को, अब हम इसे वहाँ से फोल्ड करेंगे जहाँ से हमें डिज़ाइन को लिखना नहीं है। ध्यान रखना, जहाँ हमें लिखना नहीं है उसको पहले फोल्ड करेंगे, और ये जो लाइन है उसको उस लाइन पे बिठाएंगे। ये एक फोल्ड कर लिया हमने, इधर से हमें लिखना नहीं है। और दूसरा फोल्ड हम उधर उसके ऊपर करेंगे जहाँ से हम ड्रॉ करेंगे। इस अभी समझ में नहीं आएगा, पर आप देखते रहो, आपकी समझ में आ जाएगा। और ये जो नीचे वाली लाइन है उस लाइन को उस लाइन पे बिठाना है, और ये जो अंगूठे की मदद से इसको ऐसे सरकाना है।
ऐसे जैसे रोल बनाते हैं ना अंगूठे से, ऐसे करना इसको ये, और नीचे वाली लाइन पर भी बिठाना इस वाली सेंटर वाली लाइन पर, और इसकी दूसरी लाइन और ये तीसरी लाइन, इन तीनों लाइनों को एक दूसरे के ऊपर बिठा लेना है। और उसके बाद हम इसे स्टेपलर कर लेंगे। फ्लावर को फ्लावर पे बिठा लिया है देखो। अब दूसरी तरफ भी स्टेपलर कर लेंगे। अब हम इसे और फोल्ड करेंगे। ध्यान रखना नीचे वाली लाइन को ऊपर वाली लाइन के ऊपर ही बिठा के रखना है, नहीं तो डिज़ाइन हमारा खिसक जाएगा यानी टेढ़ा हो जाएगा। और ये हमारी मास्टर कॉपी है और हमें इसे बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं करना है। इसके लिए अब हम इसके बीच में एक प्लेन पेपर रखेंगे, नहीं तो डिज़ाइन हमें तीन चार दिखाई देंगे और हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो अब हम जिस डिज़ाइन पे हमें काम करना है वो ही दिखाई देगा। और बीच में हमने एक प्लेन पेपर रख लिया है। कोई भी पेपर ले ले प्लेन। बस अब इसको कॉपी करना है। हमने नीचे वाले फूल पे ऊपर वाला फूल बैठा है हमारा, और इसे हम बस फटाफट ड्रॉ कर लेते हैं। मैं एक ही साइड का ड्रॉ करूँगा और इसको थोड़ा सा और बढ़ा लूँगा जहाँ तक कि एक रिपीट बन जाए अच्छे तरीके से। तो इसको भी मैं ड्रॉ कर लूँगा जल्दी से। ये हाफ ही ड्रॉ किया मैंने ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। और बस मैं इसे अब स्टेपलर की पिनों को निकाल लूँगा। इस हाँ।
तो ये देखो एक रिपीट और बन गया इसके ऊपर। अब हमें और रिपीट बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस ये हमारे तीन ही काफ़ी हैं। वैसे मैं इसे घिस लूँगा और ज़्यादा। तो चलो कपड़ा रख लेते हैं और अब इसे सेंटर से फोल्ड करके घिस लेंगे। अच्छे तरीके से बिठा लेना, नहीं तो डबल हो जाएगा और डबल हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो चलो हम इसे घिस लेते हैं फटाफट। तो ये हमारा घिस चुका है। तो देखो कितना सुंदर लग रहा है ये। अब इसकी एक और कॉपी कर लूँगा मैं, उससे भी घिस ही लेंगे। तो चलो घिस लेते हैं फटाफट। आप स्केल से मत घिसना, नहीं तो आपका पेपर फट सकता है। आप कॉइन से ही घिसना। तो फ्रेंड्स देखो हमारा ये डिज़ाइन कितना सुंदर लग रहा है। अब ये जो हमने मैंने इसमें बीच में बनाया है ये, इसकी जगह यहाँ पर सेंटर में हम कुछ और भी बना सकते हैं। जैसे एक फ्लावर मैं रफली ड्रॉ कर लेता हूँ। अगर किसी डिज़ाइनर को लग रहा है ये बहुत भारी है या कॉस्टली हो जाएगा हमारा डिज़ाइन, तो हम इसे हल्का भी कर सकते हैं। एक आध पत्ती वगैरह और डाल सकते हैं इसमें। ज़रूरी नहीं ये सेम बनाएं, आप कुछ भी फ्लावर और दूसरे तरीके के डाल लो, कमल का फूल या कुछ भी। तो अब इसे हम हटा लेते हैं, मिटा देंगे इसको। तो देखो इसे बनाना कितना आसान है। सिर्फ एक हमने जो है वो बनाया था, एक बॉक्स बनाया था बस, उसमें भी एक सेंटर में लाइन बनाई थी और पूरा जाल बन के तैयार है हमारा, सिर्फ एक लाइन से। तो दोस्तों मैं जो आपको वैल्यू देना चाह रहा था वो आप तक उम्मीद है पहुंच गई होगी। तो अगर हमें इसमें सेंटर में भी बनाना एक और, तो इसको एक पेपर रख के घिस लेंगे और नीचे रख के वैसे ही ड्रॉ कर लेंगे, तो वो कॉपी हो जाएगी।
तो जो मैं आपको समझाना चाह रहा था, उम्मीद है वो आप समझ गए होंगे। तो ये वीडियो यहीं ख़त्म होती है। तो जब तक हम नेक्स्ट वीडियो लेके आते हैं, आप इसकी प्रैक्टिस करते रहें। ये देखो कितना सुंदर है। ऐसे ही हम और सीखेंगे आगे। तो तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें।